Aslam o alaikum, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। हाँ जी, आज मैंने ये जो आप वीडियो में dupatta देख रहे हैं इसको एक ट्राई की दी है। ये dupatta बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको भी मैं एक ट्राई दूँ ताकि जो मेरे व्यूवर्स हैं वो भी इसको मुझसे देखकर तो ईज़िली अपने घर पर बना सकें। तो जी स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। इसको बनाने के लिए आपने देखा होगा दुपट्टे पे सर्कल्स बने हुए हैं। सबसे पहले हम उन जो सर्कल्स हैं उनका हम सैंपल तैयार करेंगे। सैंपल तैयार करने के लिए आप कोई भी साइज़ के सर्कल्स बना सकती हैं। मेरे पास ये एक्स्ट्रा एक रिंग लाइट पड़ी थी तो मैंने इसको इस्तेमाल करते हुए एक बड़ा सर्कल ड्रॉ किया जो आपने देखा होगा दुपट्टे के सेंटर में लगा हुआ है। उसके बाद उसके साथ दो और सर्कल्स लगे हुए हैं जो सेंटर वाले से थोड़े छोटे साइज़ के हैं, और थर्ड नंबर पे उससे भी छोटे साइज़ के साइज़ के सर्कल्स लगे हुए हैं। ठीक है, आप सिंपल जो है किसी भी साइज़ के आप सर्कल्स अपनी बुकरम पे, जो पेस्टिंग बुकरम होती है उस पर ड्रॉ कर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नीचे जो रेड बटन है उसको प्रेस करके आप मेरे चैनल को बहुत ही ईजीली सब्सक्राइब कर सकती हैं। दुपट्टे का जो एक पल्लू है उसकी दोनों साइड्स पर सर्कल्स जो है वो अटैच किए हैं। ठीक है, आप चाहें तो सिर्फ एक साइड पे अटैच कर सकते हैं। ठीक है, ये थर्ड साइज़ का सर्कल है, आपने कोई भी मेजरमेंट ले सकते हैं। ठीक है, आपने इन सर्कल्स को सिंपल जो है पेस्टिंग बुकरम पे ड्रॉ करके तो इनको कट कर लेना है। आप लोगों में से जो लोग मेरे वीडियो चैनल पे नए हैं, जो पहली दफ़ा आए हैं, वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जो पुराने हैं वो प्लीज़ वीडियो को देखने के बाद लाइक जो थम्स अप का बटन है उसको प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, ये सारे सैम्पल्स मेरे पास कट हो गए हैं। ठीक है, ये दुपट्टे के पल्लू के सिर्फ एक साइड के हैं, दूसरी साइड के नहीं है। ठीक है, एक पल्लू की साइड के हैं। ठीक है, जब आप सैम्पल्स कट कर लें तो अगर हम मेजरमेंट करें सर्कल्स की तो तकरीबन जो बड़े वाला सर्कल है वो मेरे पास दस इंच का है। ठीक है, आपने जिस कलर का फैब्रिक लेना है आप उसको एक सर्कल के लिए आप डबल फोल्ड कर लीजिए। ये देखिए मैंने एक सर्कल जो है इसके लिए डबल फोल्ड लिया है क्योंकि जो एक बुकरम का सर्कल है उसके लिए मुझे डबल फैब्रिक चाहिए। दोनों साइड्स पे जो है बुकरम की मैंने उसको कवर करना है, बुकरम की दोनों साइड्स को। ठीक है, एक जो पीस है उस पर हम इसको पेस्ट करेंगे और दूसरा जो है फैब्रिक वो इसके ऊपर अटैच करके हम लोग इसकी सिलाई लगा देंगे ताकि ये दोनों साइड से एक ही जैसे फैब्रिक का हो। ठीक है, आप कलर्स अपनी चॉइस का ले सकती हैं। जो दुपट्टे के सेंटर में बड़ा सर्कल है उसके लिए मैंने ग्रीन कलर यूज़ किया है। ये देखें एक साइड पेस्ट हो गई और दूसरी मैंने उसके ऊपर रख दिया। ठीक है, इसी तरह से एक ही पल्लू की जो दूसरी साइड है उसका भी हम जो सर्कल हमने कट किया है उसको हम फैब्रिक पे कट कर लेते हैं। ठीक है, ये भी इसी तरह से आपने डबल पीस पे कट करना है। ठीक है, इसको ये देखें, इसको आपने सिंपल इसके ऊपर पेस्ट कर देना है। एक एक साइड पे हम पेस्ट करेंगे और जो दूसरा फैब्रिक हमने कट किया है वो इसके ऊपर हम अटैच कर देंगे। ठीक है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ठीक है, आप कलर अपनी चॉइस के ले सकते हैं। मैंने जो बड़ा सर्कल है वो ग्रीन कलर का बनाया है। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे सर्कल था वो जो है मैंने ऑरेंज कलर उसके लिए यूज़ किया है। ठीक है, इसको भी इसी तरह से आप एक ही दफ़ा रख कर आप चाहें तो सारे सर्कल्स एक ही कटिंग में कट कर कट कर सकते हैं, ठीक है, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। इसके लिए भी हमें एक बुकरम के सर्कल के लिए हमें दो पीस चाहिए, ठीक है। तीसरा जो सर्कल है वो मैंने डार्क ब्लू कलर लिया है, ठीक है। इसको भी आप इसी तरह से जो बुकरम आपने कट किया था सैंपल, उस सैंपल को इसके ऊपर रखकर जो फैब्रिक है वो आपने तकरीबन एक इंच जो है वो ज़्यादा कट करना है, ठीक है। ये तमाम सर्कल्स हमारे पास कट हो गए हैं। <clears throat> टू ग्रीन सर्कल्स हैं, फोर ये ऑरेंज सर्कल्स हैं और आई थिंक सो फोर ही जो हैं वो ब्लू सर्कल्स हैं, ठीक है। ये दुपट्टे के पल्लू के एक साइड भी तैयार होगी, ठीक है। जो दूसरी साइड है उसकी कटिंग मैं बाद में करूँगी, ठीक है। आपने सिंपल जो है आयरन की मदद से आपने जितने भी बुकरम पे आपने सर्कल्स कट किए हैं उनको आप एक एक पीस पर जो है वो उसको पेस्ट कर लें प्रेस की हेल्प से, ठीक है। ये पेस्ट हो गया। उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सा <clears throat> लुक देने के लिए सर्कल्स को इनके ऊपर थोड़ी सी जो सिंपल हमारी सिलाई मशीन होती है उससे मैंने थोड़ी सी इसके ऊपर सिलाई के ज़रिए डिज़ाइनिंग की है। आपको बॉल पॉइंट से निशान नज़र नहीं आएंगे, इसीलिए मैं आपको जब ये स्टिचिंग लगा लूँगी तब मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि स्टिचिंग से थोड़ा प्रोमिनेंट हो जाएगा। और जो सा ये आ, मैंने फैब्रिक यूज़ किया है ये ग्रीन कलर का है और इसके ऊपर जो स्टिचिंग मैंने लगाई है वो मैंने रेड कलर में यूज़ किया है। इसमें थोड़ा इतना प्रोमिनेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। आपने डिज़ाइन बनाने के बाद जो राउंड है उस राउंड में इसकी पूरी सिलाई लगा लेनी है, लेकिन आपने थोड़ी सी जगह जो है उसको छोड़ना है क्योंकि वहाँ से हमने इसको फुल जो सर्कल है इसको टर्न करना है, ठीक है। एक्स्ट्रा फैब्रिक आप कट कर दीजिएगा और छोटे छोटे स्टिचेस लगा लीजिएगा ताकि जो सर्कल है उसको मोड़ने में आसानी हो। ये देखें इस तरह से हमने इसको टर्न कर लेना है। ये पूरा राउंड हमारे पास टर्न हो गया। जो ओपन पार्ट है उसको हम अंदर फोल्ड कर देंगे। आप इसको प्रेस की मदद से सीधा कर लीजिए और इसके साइड पर हाफ हाफ इंच का थोड़ा फैब्रिक छोड़कर तो इस तरह से आप राउंड में सिलाई लगा लीजिए। देखें एक्स्ट्रा फैब्रिक अंदर किया और ये जी हमारे पास तैयार हो जाएगा। ये देखें एक सर्कल हमारे पास तैयार हो गया है, ठीक है। इसी तरह से आपके पास जितने भी सर्कल्स हैं ऑरेंज कलर के, ब्लू कलर के, आपने कोई भी हो उन पर स्टिचिंग लगा लेनी है। इसके बाद जी हमने जो आपने हैंगिंग्स देखी होंगी इन सर्कल के साथ उनको हम तैयार करेंगे। मैंने दो दो इंच का ये फैब्रिक लिया है, छोटे छोटे से मैंने स्केयर्स कट किए हैं। आप डोरी अपने मुताबिक के किसी भी साइज़ की ले सकती हैं। आपने इनको जो है जो आपने चकोर पीस कट किया है इसको आपने एक डबल फोल्ड करना है, फिर एक फोल्ड और ट्रायंगल की शेप में करना है। उसके बाद इसके जो कॉर्नर्स हैं उनको कट कर देना है क्योंकि हमें ये थोड़ी सी राउंड शेप में चाहिए। इसको प्रेस करके हम सीधा कर लेंगे। ये देखें इसको। इसके बाद हमने जो हमने डोरी ली है, डोरी जो है वो बाज़ार से मैंने रेडीमेड ली है। इसके ऊपर रख के हम अटैच करेंगे। आपने हर कलर के आप जितने चाहें आप ये टसल्स अटैच कर सकती हैं। आप दो चाहें, चार चाहें, जिस कलर के चाहें, एक कलर के अटैच करना चाहें, आपकी चॉइस है, ठीक है। आप सबको जो है वो तैयार करके सिंपल इस डोरी पे रख के जो है वो उसको हम अटैच कर देंगे, ठीक है। ये देखें मैंने डोरी पे रख के इसको सिलाई लगाई है। एक साइड पे सिर्फ मैंने सिलाई लगाई है और उसके बाद ये देखें मैंने इसको इस तरह से नीचे की तरफ फोल्ड कर दिया है। तो ये बिल्कुल ठीक ठीक सीधी सी एक हैंगिंग जो है हमारे पास तैयार हो गई है। इसी तरह से देखें मैंने काफ़ी सारी तैयार कर ली हैं।
अब जी देखते हैं हमने दुपट्टे पे इसको लगाना किस तरह है। आमतौर पर हम जो दुपट्टा यूज़ करते हैं वो ढाई गज़ का होता है, लेकिन यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ दो गज़ का दुपट्टा, ठीक है। दो गज़ या दो मीटर आप लोग दुपट्टा यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले उस दुपट्टे का आप सेंटर मार्क कर लें, ठीक है। ये देखें इस तरह से हमने अटैच करना है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ, ये जो दुपट्टे का आप साइड पार्ट देख रहे हैं, जो पल्लू जिनको कहते हैं हम दुपट्टे के, उनको जो है आपने फोल्ड कर लेना या आप पीको करवा सकती हैं, ठीक है। यहाँ पर है नहीं, लेकिन मैंने बाद में इसको फोल्ड कर लिया था, ठीक है। अब ये सर्कल्स आपने इस तरह से अटैच करनी है कि आपने एक दुपट्टे के नीचे रखना है सर्कल, एक दुपट्टे के ऊपर सर्कल रखना है, और इसको जो जो हमारे पास हिजाब पिन्स होती हैं इनसे हमने इसको सिक्योर कर लेना है ताकि जब हम स्टिच लगाएँ तो ये अपनी जगह पर ही रहे, ठीक है। एक सेंटर में मैंने जो है वो ग्रीन अटैच किया है, उसके साथ जो है मैंने ऑरेंज सर्कल अटैच किया, उसके बाद जो है वो मैंने ब्लू कलर का सर्कल अटैच किया है, ठीक है। इस तरह से थोड़े थोड़े वक्फे से मैंने इसको अटैच किया। जब मैं इनको राउंड में सिलाई लगाऊंगी, साथ ही ये जो हैंगिंग्स मैंने तैयार की हैं इनको भी मैं साथ ही इस तरह से अटैच कर दूंगी, ठीक है। आपने हैंगिंग जहाँ पर अटैच करेंगे वहाँ पर सिलाई को थोड़ा सा डबल कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरह से मैंने तकरीबन टेन जो है वो टसल्स मैंने अटैच किए हैं एक साइड पर। ये देखें टू मैंने ब्लू सर्कल से अटैच किए हैं, थ्री मैंने ऑरेंज सर्कल से अटैच किए हैं, और जो थ्री या फोर जो है वो मैंने ग्रीन सर्कल से अटैच किए हैं। सिंपल आपने इसको राउंड में सिलाई लगा लेनी है। दुपट्टे के दूसरी साइड पर भी इसको जोड़ लेते हैं। फ़िलहाल ये आप जो वीडियो में देख रही हैं ये दुपट्टे का सिर्फ मैं एक साइड का पल्लू तैयार कर रही हूँ, ये दूसरे साइड के पल्लू के सर्कल्स नहीं हैं, वो मैं अलहदा से कट करूँगी। अब यहाँ पर मैंने जो है वो डबल यूज़ किए हैं, डबल सर्कल्स यूज़ किए हैं, दोनों साइड्स पर यूज़ किए हैं, ठीक है। आप चाहें तो सिर्फ सिंगल सिंगल सर्कल भी लगा सकती हैं, ठीक है। मैंने जो है वो डबल यूज़ किए हैं। सब पर ये इस तरह से अटैच हो गई हैं पेन्स, ये हैंगिंग्स भी हम अटैच कर देंगे और सिंपल आपने इसको सिलाई मशीन में रख कर जो है वो सिलाई लगा देनी है। ये देखें <clears throat> ये देखें सिलाई लगाने के बाद ये इस तरह से अटैच हो गए हैं। जो आपने सिलाई में ये सर्कल्स देख रही हैं, इन पे जो मैंने डिज़ाइन बनाया है, इनके सेंटर में आप कोई भी बटन, कोई भी टसल, कोई भी मोती या कोई भी नग आप अटैच कर सकती हैं इसकी थोड़ी सी लुक को बढ़ाने के लिए। ये जी दुपट्टे की फ़ाइनल लुक है। आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स पे आपने ज़रूर बताना है। मेरा dupatta design का आइडिया कैसे लगा है ये भी मुझे आपने ज़रूर बताना है, ठीक है। इस तरह के अगर और आइडियाज़ देखना चाहते हैं या कोई डिज़ाइन देखना चाहती हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकती हैं। चाहे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकती हैं, ठीक है। और अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।